Hello dear students and welcome back to my channel. आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है the poem Television. Television written by Roald Dahl. This is taken from ICSE and ये degree third year 6th semester के सिलेबस में भी आती है। इस वीडियो में हम ना सिर्फ इस पोएम को लाइन वाइज समझेंगे बल्कि इस वीडियो के एंड में मैं आपको एक समरी भी दूंगी जो कि आप अपने एग्जाम में लिख सकते हो। एंड degree 6th semester का सारा सिलेबस कवर्ड अप है and playlist is given in the description box below. You can go ahead and complete your whole syllabus. Let us begin the poem. The most important thing we've learned so far as children are concerned is never, never, never let them near your television's set. यानी कि सबसे इम्पॉर्टेंट बात जो कि बच्चों से रिलेटेड हमने जो सीखी है वो ये है कि कभी भी कभी भी हमें हमारे बच्चों को television सेट के करीब में नहीं आने देना है। और better still just don't install the idiotic thing at all. और बेहतर यही है कि तुम इस इडियोटिक थिंग को, इडियोटिक यानी कि वेरी स्टूपिड, ओके, इस स्टूपिड सी थिंग को तुम अपने घर में इंस्टॉल ही ना करो। In almost every house we've been, we've watched them gaping at the screen. यानी कि जिस भी घर में मैं गया हूँ मैंने वहाँ पर देखा है बच्चों को बहुत ही सरप्राइज के साथ स्क्रीन को देखते हुए। Gaping means looking with great surprise. They loll and slop and lounge about. Loll यानी कि वो नीचे लेट जाते हैं, रिलैक्स्ड मोड में आ जाते हैं। लाउंज का भी मीनिंग ऑलमोस्ट सेम है, सिटिंग आइडली और relaxed mode. And slop means to act lazily और रिलैक्स्ड। सो वो आराम से लेट जाते हैं television स्क्रीन के सामने। And stare until the eyes pop out. जब तक कि उनकी आंखें बाहर नहीं निकल जाती वो तब तक उस स्क्रीन को घूरते रहते हैं। Last week in someone's place we saw a dozen eyeballs on the floor. ये dozen eyeballs on the floor जो है वो एक हाइपरबोलिक एक्सप्रेशन है। वो कहते हैं कि उन्होंने लास्ट वीक ही किसी के घर पर बहुत सारे बच्चों को नीचे ज़मीन पर बैठकर आराम से टीवी को घूरते हुए देखा है। They sit and stare and stare and sit until they are hypnotized by it, until they are absolutely drunk. यानी कि वो बैठकर उस टीवी को घूरते रहते हैं, घूरते रहते हैं, इतना घूरते हैं कि जैसे कि उस टीवी ने उन पर कुछ जादू कर दिया हो, उन्हें हिप्नोटाइज कर दिया हो, अपने वश में कर लिया हो, या फिर वो ऐसे लगते हैं कि मानो वो नशे में हो। मतलब totally they are lost into the TV, okay. And उनकी आईज जो है वो स्वेल करने लगती हैं, बहुत ज़्यादा लेज़ी हो जाते हैं और ऐसा लगता है कि किसी ने उन्हें अपने वश में कर लिया है। With all that shocking ghastly junk. Ghastly junk का मतलब होता है टेरेबल और वेरी बैड, यानी कि जो भी आप देखते हो टीवी पर वो बहुत ही ज़्यादा बकवास चीज़ें हैं and they are junk, waste.
Oh yes, we know it keeps them still. They don't climb out the window sill. They never fight or kick or punch. They leave you free to cook the lunch and wash the dishes in the sink. But did you ever stop to think, to wonder just exactly what this does to your beloved tot? Tot का मतलब होता है चाइल्ड। तो ऑब्वियस सी बात है कि वो तुम्हें बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करते। वो ना तो विंडो से कूदेंगे, ना ही किसी को किक करेंगे, ना पंच करेंगे और तुम्हें बिल्कुल फ्री छोड़ देंगे अपना लंच बनाने के लिए। पेरेंट्स को बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं करेंगे। तुम आराम से डिशेस भी धो सकते हो किचन में और वो कभी भी तुम्हें रोकेंगे नहीं। लेकिन क्या तुम, क्या तुमने ये सोचना बंद कर दिया है कि जो टीवी पर जो जंक तुम्हारे बच्चे देखते हैं, गैसली जंक जो देखते हैं, उससे तुम्हारे बच्चे के ऊपर क्या असर पड़ता है? क्या करता है ये टीवी तुम्हारे बच्चे को? This does to your beloved tot. It rots the sense in the head, यानी कि आपके बच्चे के दिमाग को फंगस लग जाता है, वो डिकम्पोज होने लगता है एंड बिल्कुल भी वो काम नहीं करता, वो एकदम सड़ने सा लगता है। It rots, it kills the imagination dead, it clogs and clutters up the mind, यानी कि आपके बच्चे की सोचने समझने की शक्ति को वो television जो है वो ख़त्म कर देता है। आपके बच्चे का जो माइंड है वो बिल्कुल ही स्लो हो जाता है, वो क्लॉग कर देता है और क्लटर कर देता है माइंड को, यानी कि कवर कर देता है और फिल कर देता है माइंड को अनटाइडी कलेक्शन ऑफ थिंग्स से, यानी कि ऐसी चीज़ें जो कि बिल्कुल भी काम की नहीं हैं। It makes a child so dull and blind, यानी कि आपका बच्चा बहुत ही डल हो जाता है, अंधा हो जाता है टीवी में। He can no longer understand a fantasy or fairy tale, वो अब बिल्कुल भी समझ नहीं सकता किसी भी फैंटेसी को। फैंटेसी क्या होता है? जब आप इमेजिन करते हो ऐसी चीज़ों को जो कि इम्पॉसिबल है, वो ना तो ऐसी चीज़ें इमेजिन कर सकता है और ना ही वो किसी भी फेरी टेल को समझ सकता है, यानी कि परियों की कहानी को समझ सकता है। His brain becomes as soft as cheese, उसका दिमाग जो है वो चीज़ की तरह नरम पड़ जाता है, यानी कि बिल्कुल भी काम नहीं करता। His powers of thinking rust and freeze, उसकी सोचने समझने की शक्ति को जंग लग जाता है, रस्ट लग जाता है और वो जम जाती है। He cannot think, he only sees, वो बिल्कुल भी सोच नहीं सकता और वो सिर्फ देखता है। किसे देखता है? टीवी को देखता है वो। All right you'll cry, all right you'll say, but if we take the set away, what shall we do to entertain our darling children? Please explain. We'll answer this by asking you what use the darling wants to do. How use they keep themselves contented before this monster was invented? Have you forgotten? Don't you know? We'll say it loud and slow. यानी कि तुम कहोगे ठीक है ठीक है, तुम इतनी बुराई तो कर रहे हो टीवी की, लेकिन अगर हम इन्हें टीवी ना दिखाएं तो फिर हम हमारे बच्चों को एंटरटेन कैसे करें? तुम एक्सप्लेन करो इस बात को। तो ऑथर जो ROALD DAHL है वो कहते हैं कि मैं तुम्हें इस चीज़ का जवाब दूंगा एक सवाल पूछकर कि टीवी के इन्वेंट होने से पहले बच्चे क्या करते थे, वो अपने आप को कंटेंटेड कैसे रखते थे, यानी कि हैप्पी और सेटिस्फाइड कैसे रखते थे इस मॉन्स्टर के इन्वेंट होने से पहले। क्या तुम सब लोग भूल चुके हो या तुम्हें पता नहीं है? वेल, मैं तो इसे बहुत ही बड़ी आवाज़ में और स्लोली कहूँगा।
They used to read, they'd read and read and read and read and then proceed to read some more. Great Scott, Gadzooks! तो रोआल्ड डाल कहते हैं कि बच्चे टीवी के इन्वेंट होने से पहले रीडिंग करते थे बहुत सारी बुक्स के। यहाँ पर the word great Scott and gadzooks rising emotions है, okay. One half their lives was reading books, the nursery shelves held books galore. यानी कि उनकी आधी ज़िंदगी तो बुक्स पढ़ने में ही चली जाती थी और नर्सरी के जो शेल्फ्स होते थे वहाँ पर बुक्स भरे हुए होते थे। Books cluttered up the nursery floor. Cluttered up यानी कि अनऑर्गेनाइज्ड वे में नर्सरी में बुक्स रखे जाते थे। And in the bedroom by the bed more books were waiting to be read. यानी कि बुक्स ना सिर्फ नर्सरी में होते थे बल्कि बेडरूम में होते थे और हर जगह बुक्स होते थे पढ़ने के लिए। Such wondrous, fine, fantastic tales of dragons, gypsies, queens, and whales, and treasure isles and distant shores, where smugglers rowed with muffled oars, and pirates wearing purple pants, and sailing ships and elephants and cannibals crouching round the pot, stirring away at something hot. Roald Dahl कहते हैं कि बच्चे अलग-अलग जॉनरास के बुक्स पढ़ते थे, वो वंडरस स्टोरीज पढ़ते थे, फैंटास्टिक टेल्स पढ़ते थे, ड्रैगन्स की स्टोरीज, जिप्सीज। जिप्सीज वो लोग होते हैं जो कि नॉर्थ इंडियंस होते हैं एंड वो ट्रैवल करते हैं, they have dark skin and hair and वो फॉर्चून टेलिंग में भी होते हैं। तो जिप्सीज़ के बारे में कहानियाँ होती थी, किंग्स के बारे में, क्वींस के बारे में, वेल मछली के बारे में कहानियाँ होती थी, ट्रेजर आइलैंड्स की कहानियाँ होती थी, डिस्टेंट शोर्स यानी कि रिमोट डेस्टिनेशंस, दूर दराज की कहानियाँ भी होती थी, जहाँ पर जो स्मगलर्स होते थे, स्मगलर्स यानी कि वो लोग जो कि इलीगली गुड्स को ट्रांसफ़र करते हैं, वो rowed with muffled oars. Muffled oars क्या होता है? समंदर में पोल्स का इस्तेमाल करते थे शिप को आगे लेके जाने के लिए। आप इस इमेज को देखो, ये पोल्स है पायरेट्स के हाथों में। And pirates wearing purple pants, यानी कि पायरेट्स समुद्री डाकू जो कि पर्पल पैंट्स में होते थे, एंड जो शिप्स होती थी उसमें एलिफेंट्स होते थे, हाथी होते थे। एंड कैनिबल्स, कैनिबल्स वो लोग होते हैं जो कि इंसानों का ही गोश्त खाते हैं, दे ईट ह्यूमन फ्लेश। जो कैनिबल्स होते थे वो क्राउचिंग करते थे, यानी कि बैठते थे घुटनों के बल पॉट के ऊपर, पॉट जो कि शिप के अंदर है। Stirring away at something hot, यानी कि कोई ऐसी चीज़ की तरफ देखते थे जो कि बिल्कुल गर्म है। It smells so good, what can it be, good gracious, it's Penelope. यानी कि ये तो बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, ये किसकी खुशबू है? ये तो पेनेलोप की खुशबू है। अब पेनेलोप जो है वो यहाँ पर एक कैरेक्टर की बात करता है, बहुत ही मशहूर पॉपुलर बुक से है जो कि है होमर्स ओडिसी। तो बेसिकली रोआल्ड डाल इस कैरेक्टर के ज़रिए ये कहना चाहते हैं कि बच्चे जो हैं वो टीवी के इन्वेंट होने से पहले बहुत ज़्यादा लॉयल थे, फेथफुल थे टुवर्ड्स बुक्स, एंड जिस तरह एक पेनेलोप ये जो स्टोरी है होमर्स ओडेसी, उसमें पेनेलोप एक वाइफ होती है जो कि बहुत ही ईमानदार होती है और फेथफुल होती है अपने हस्बैंड को लेकर। तो उसी तरह बच्चे जो हैं वो किताबों को लेकर बहुत ज़्यादा लॉयल होते थे, यानी कि वो कंपलसरी बुक्स को पढ़ते थे। The younger ones had Beatrix Potter with Mr. Toad, the Dirty Rotter, and Squirrel Jewitkin, Pigling Bland, and Mr. Tiggy Winkle, and How the Camel Got His Hump, and How the Monkey Lost His Rump, and Mr. Toad, and Bless My Soul, and there's Mr. Rat and Mr. Mole. तो जो बिल्कुल यंग बच्चे होते थे वो ये सारी किताबें पढ़ते थे। ये सारी बुक्स के नाम हैं, okay, Beatrix Potter, Camel Got His Hump, Rat and Mister Mole, ये सारी बुक्स हैं जो कि बिल्कुल छोटे बच्चे पढ़ते थे। Oh books, what books they used to know, those children living long ago, यानी कि क्या किताबें थी वो जो बच्चे जानते थे और पढ़ते थे लॉन्ग अगो, यानी कि बहुत समय पहले, जो टीवी है उसके इन्वेंट होने से पहले। So please, oh please, we beg, we pray, go throw your television set away. So हम रिक्वेस्ट करते हैं, हम भीख मांगते हैं, हम दुआ करते हैं कि प्लीज़ प्लीज़ जाकर अपने टीवी के डब्बे को फेंक दो। And in its place you can install a lovely book shelf on the wall, यानी कि इस टीवी की जगह पर आप इंस्टॉल कर सकते हो एक बहुत ही अच्छा सा बुक शेल्फ अपनी दीवार पर। Then fill the shelves with lots of books ignoring all the dirty looks, यानी कि फिर उस शेल्फ में बहुत सारी किताबें डाल दो एंड सारे डर्टी लुक्स को इग्नोर करो। यानी कि बच्चे जो हैं वो डिसप्लेजर दिखाएंगे, उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा कि आपने उनके television के सेट को फेंक दिया है, लेकिन उनके लुक्स को आपको इग्नोर करना है, आपको वो बुक शेल्फ इंस्टॉल करना ही होगा। The screams and yells, the bites and kicks and children hitting you with sticks, यानी कि बच्चे आप पर चिल्लाएंगे, आप पर येल करेंगे, आपको काटेंगे, आपको किक करेंगे, आपको हिट करेंगे लकड़ियों से, लेकिन ये सब चीज़ों को आपको इग्नोर करना है। Fear not, because we promise you that in about a week or two of having nothing else to do, they'll now begin to feel the need of having something to read. यानी कि आप बिल्कुल भी डरो मत, हम आपसे वादा करते हैं कि एक या दो हफ्ते में जब बिल्कुल भी उनके पास कुछ भी नहीं होगा करने को, तब उन्हें एहसास होगा कि उन्हें रीडिंग करनी चाहिए। They have to read something. And once they start, oh boy, oh boy, you watch the slowly growing joy that fills their hearts. यानी कि एक बार वो पढ़ना शुरू कर दे तो ये ओ बॉय ओ बॉय जो है वो एक्साइटेड स्टेटमेंट है कि एक बार वो किताबें पढ़ना शुरू कर दें, उसके बाद आप देखो कि उनके दिल में कितनी ज़्यादा खुशी भर देते हो आप। They they'll grow so keen, यानी कि वो जानना चाहते हैं कि इन किताबों में क्या है। They'll wonder what they'd ever seen in that ridiculous machine, that nauseating, foul, unclean, repulsive television screen. यानी कि वो लोग वंडर करेंगे कि उनने उन्होंने क्या देखा था उस television के डब्बे में जो कि बिल्कुल ही रिडिकुलस मशीन है, नॉ सीटिंग है। सीटिंग यानी कि उसे देखकर वॉमिट आने लगती है, वो फाउल है, धोखा है वो, एंड वो अनक्लीन है, यानी कि उसमें रबिश भरा हुआ है।
रिपल्सिव है television screen. And later each and every kid will love you more for what you did. यानी कि बाद में हर बच्चा आपको पसंद करेगा ये जानकर कि आपने उसके लिए कितना अच्छा काम किया है। अब इस पोएम television की समरी को जान लेते हैं जो कि आप अपने एग्जाम में लिख सकते हो। Roald Dahl is one of the most prolific English writers. He has written short stories, novels, poems, screenplays, and several classics for children. For his remarkable storytelling talent, he is admired by many young readers. Here he writes how television is evil for small children. यानी कि ROALD DAHL जो है वो बहुत ही मशहूर प्रोलिफिक है इंग्लिश राइटर और उन्होंने कई सारी शॉर्ट स्टोरीज़ लिखी हैं, नॉवेल्स लिखी हैं, पोएम, स्क्रीन प्लेज और बहुत सारी क्लासिक स्टोरीज़ लिखी हैं बच्चों के लिए। वो एक बहुत ही मशहूर और रिमार्केबल स्टोरी टेलिंग टैलेंट रखते हैं और बहुत सारे यंग रीडर्स उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और इस पोएम में वो लिखते हैं कि टीवी जो है वो कितना ज़्यादा बुरा है छोटे बच्चों के लिए। The poet speaker advises parents to keep their children away from the television set at all times. He claims that he has witnessed children in every house gazing at the television screen for hours. The speaker refers to television as an idiotic thing and cautions that junk television shows damage a child's imagination, reduce thinking power, and make them dull. Dahl advises the parents to replace the television with a nice bookshelf and fill it with books about interesting stories and topics. तो पोएट जो है वो एडवाइस करते हैं पेरेंट्स को कि अपने बच्चों को television के सेट से हमेशा दूर रखो, क्योंकि उन्होंने ख़ुद अपनी आँखों से विटनेस किया है कई सारे घरों में कि बच्चे जो है वो टीवी के सामने बैठ जाते हैं घंटों तलक और वो कहते हैं कि टीवी जो है वो एक इडियोटिक थिंग है, यानी कि बहुत ही स्टूपिड चीज़ है। एंड वो वार्न करते हैं पेरेंट्स को, कॉशन करते हैं कि television के जो शोज़ हैं वो आपके बच्चे की इमेजिनेशन को ख़त्म कर देंगे, उनकी सोचने समझने की शक्ति को ख़त्म कर देंगे और उन्हें बहुत ही ज़्यादा डल बना देंगे। और वो पेरेंट्स को ये भी एडवाइस करते हैं कि अपने television को रिप्लेस कर दो एक अच्छे से बुक शेल्फ के साथ और उस बुक शेल्फ में बहुत सारी इंटरेस्टिंग किताबें भर दो इंटरेस्टिंग स्टोरीज एंड टॉपिक्स से related. Even if the children express displeasure at first, they'll eventually develop a passion for books and find joy in reading as well as love their parents for what they have done. So बच्चे जो हैं वो शुरू में डिस्प्लेजर जताएंगे, वो नाराज़गी जताएंगे, लेकिन बाद में वो अपने आप ही डेवलप करने लगेंगे passion, passion to read books, यानी कि प्लेजर रीडिंग वो डेवलप करेंगे। प्लेजर रीडिंग को हम एक्सटेंसिव रीडिंग भी कहते हैं। और वो फिर अपने माँ बाप से बहुत ज़्यादा प्यार करेंगे क्योंकि उन्हें रियलाइज़ होगा कि कितना अच्छा काम उनके पेरेंट्स ने उनके लिए किया है। So degree, uh, third year six semester के सारे, um, लेसन्स और grammar टॉपिक्स जो है वो प्लेलिस्ट में दिए गए हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, you can cover up your whole syllabus. And do tell me कि आपको ये पोएम television कैसी लगी एंड क्या आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ में आया है। Don't forget to hit the bell icon so that you be notified each time I upload a video.